नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए अठारह OCTOBER 2021 से बनने वाले हरियाणा करंट अफेयर से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जूनियर शूटिंग चैंपियनशिप में हरियाणा की बेटी रिदम सांगवान के द्वारा कितने मेडल जीते गए हैं? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका सी रहेगा। विश्व जूनियर शूटिंग चैंपियनशिप में हरियाणा की बेटी नारनौल की रहने वाली रिदम सांगवान के द्वारा चार गोल्ड मेडल को जीता गया है। दक्षिण अमेरिका के पेरू में 27 सितंबर से 10 OCTOBER तक आयोजित विश्व जूनियर शूटिंग चैंपियनशिप में नारनौल की बेटी रिदम सांगवान के द्वारा चार गोल्ड मेडल जीते गए हैं। और रिदम के द्वारा ये चार गोल्ड मेडल 25 मीटर की स्टैंडर्ड पिस्टल, 25 मीटर की रैपिड मिक्स में और 10 मीटर की एयर पिस्टल टीम में जीते गए हैं। और इसके अलावा 25 स्पोर्ट पिस्टल टीम में गोल्ड मेडल हासिल किए हैं। एयर पिस्टल कैटेगरी में छह सौ में से पाँच सौ सतहत्तर अंक लेकर रिदम ने सर्वाधिक अंक लेने वाली भारत की पहली खिलाड़ी भी बन गई है। बात कर लेते हैं नारनौल की। नारनौल आपका महेंद्रगढ़ जिले के अंतर्गत आता है और महेंद्रगढ़ जिले की स्थापना 1 नवंबर 1966 को की गई थी और महेंद्रगढ़ जिले को खनिज नगरी और कानौड़ शहर के उपनाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के कौन से दो जिले एनसीआर क्षेत्र से बाहर हो सकते हैं? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका सी रहेगा, यानी करनाल और जींद जिला, जो कि आपके एनसीआर क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं और ये दो जिले आपके करनाल और जींद एनसीआर क्षेत्र से बाहर हो सकते हैं। एनसीआर यानी नेशनल कैपिटल रीजन। और करनाल जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को की गई थी और करनाल जिले को हरियाणा का पेरिस, धान का कटोरा और करण नगरी के उपनाम से जाना जाता है। जींद जिले की भी स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को की गई थी और जींद जिले को जयंती देवी नगर और हरियाणा के हृदय के उपनाम से जाना जाता है और हरियाणा का प्रथम गठित जिला भी जींद था। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र योजना बोर्ड का गठन आपका 1985 में किया गया था। उनहत्तरवें संविधान संशोधन से नई दिल्ली का नाम बदलकर राष्ट्रीय राजधानी यानी एनसीआर कर दिया गया। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में राजस्थान, उत्तर प्रदेश और हरियाणा यानी इन तीनों राज्यों के 24 जिले आते हैं। हरियाणा के 14 जिले जो कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। 1 जुलाई 2013 को भिवानी और महेंद्रगढ़ को एनसीआर में शामिल किया गया था। हरियाणा का लगभग 57% जो कि आपका क्षेत्रफल है एनसीआर क्षेत्र के अंतर्गत आता है।
राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के दो जिले जो कि एनसीआर क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, जिसमें से अलवर और भरतपुर है। उसके बाद आता है आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के आपके आठ जिले हैं जो कि आपके राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, जिसमें मेरठ, गाजियाबाद, नोएडा, बागपत, बुलंदशहर, हापुड़ और शामली आपका शामिल है। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के दो जिले हैं आपके भरतपुर और अलवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का कौन सा शहर देश भर में सबसे प्रदूषित शहरों में रहा है? तो दोस्तों यह रहा है आपका बल्लभगढ़ नामक स्थान, जो कि हरियाणा का सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में रहा है। बल्लभगढ़ देश के सबसे प्रदूषित शहरों में रहा है और यहाँ का एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो 331 तक पहुँच गया है। फरीदाबाद समेत दिल्ली एनसीआर में बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए commission for air quality management ने एनसीआर की सब कमेटी ने बैठक कर ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान यानी ग्रेप को लागू करने की सिफारिश की है। दूसरे नंबर पर बात करें तो यूपी का मुरादाबाद, जो कि एयर क्वालिटी इंडेक्स 280 है और तीसरे नंबर पर बात करें तो यमुनानगर, जो कि तीसरे स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से नंबर को डायल 112 से जोड़ा जाएगा? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका बी रहेगा, यानी एक हज़ार इक्यानवे को, जो कि महिला हेल्पलाइन नंबर है, इसे डायल 112 के तहत जोड़ा जाएगा। और डायल 112 क्या है आपका? डायल 112 में आपकी पुलिस सेवा, फायर ब्रिगेड और एंबुलेंस सेवा, इन तीनों को जोड़ा गया है, जिससे आपकी इमरजेंसी एंड डायल 112 की शुरुआत की गई। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? पंचकुला जिले में स्थित है। और इसकी शुरुआत की थी मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा की गई थी। कब की गई थी आपकी? 12 जुलाई को मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा राज्य की केंद्रीकृत आपातकालीन प्रतिक्रिया एवं सहायता प्रणाली C S E R C dial 112 की शुरुआत की गई थी। पंचकुला से इस नंबर की शुरुआत हुई थी, जिसके तहत पुलिस और फायर ब्रिगेड और एंबुलेंस इन तीनों नंबरों को एकीकरण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार के द्वारा वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट को प्रोत्साहित करने के लिए कौन सी योजना को शुरू किया गया है? तो दोस्तों यह योजना है आपकी ऑप्शन नंबर सी, यानी पद्मा योजना, जो कि आपकी हरियाणा सरकार के द्वारा वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट को प्रोत्साहित करने के लिए पद्मा योजना को शुरू किया गया है।
हरियाणा राज्य यानी हरियाणा सरकार के द्वारा 140 ब्लॉक खंड में 140 प्रोडक्ट उत्पाद को देश विदेश में निर्यात करने की दिशा में कदम आगे बढ़ा रही है और इसके लिए सरकार के द्वारा पद्मा पहल को शुरू किया गया है, जिसके तहत वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट को प्रोत्साहित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों के द्वारा कौन सी फसल की नई बीमारी और इसके कारक जीवाणु क्लेबसिएला एरोजेंस की खोज की गई है? तो दोस्तों यह आपकी फसल है बाजरा, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी रहेगा। हरियाणा के चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों के द्वारा बाजरे की फसल की नई बीमारी और इसके कारक जीवाणु क्लेबसिएला एरोजेंस की खोज की गई है। और चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय आपका हिसार जिले में स्थित है, जिसकी स्थापना 1970 में की गई थी और इसके पुराना नाम पंजाब कृषि विश्वविद्यालय था। और इसकी पत्रिका की बात करें तो इसकी पत्रिका हरियाणा खेती है। अब बात करते हैं सितंबर के फर्स्ट वीक के करंट अफेयर के बारे में। फर्स्ट क्वेश्चन आपका, हाल ही में हरियाणा सरकार ने किस यानी किस स्टेट विजिलेंस ब्यूरो का डायरेक्टर जनरल बनाया गया है? तो दोस्तों किसे बनाया गया है? शत्रुजीत कपूर को, जो कि स्टेट विजिलेंस ब्यूरो का डायरेक्टर जनरल नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा पर्यावरण और प्रदूषण बोर्ड यानी प्रदूषण जो कोड है आपका, इसके यानी पर यानी कौन सी पुस्तक लिखी गई है? तो दोस्तों यह पुस्तक लिखी गई आपकी धीरा खंडेलवाल के द्वारा, जो कि हरियाणा पर्यावरण और प्रदूषण कोड पर धीरा खंडेलवाल के द्वारा पुस्तक लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सेवा अधिकार आयोग सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा किस ऑटो अपील सॉफ्टवेयर की पहल की गई है? तो दोस्तों यह पहल की गई है आस की। हरियाणा सेवा अधिकार आयोग सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा आस ऑटो अपील सॉफ्टवेयर की पहल को शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा की किस बेटी ने मुंबई में आयोजित राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता में मिस टीन यूनिवर्स 2021 का खिताब जीता है? तो दोस्तों यह जीता गया है एंजोलिना राणा के द्वारा, जो कि मुंबई में आयोजित राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता मिस टीन यूनिवर्स 2021 का खिताब जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा कौशल रोजगार निगम की सीईओ किसे बनाया गया है? तो दोस्तों यह बनाया गया है स्वर्णदीप कौर को, जो कि हरियाणा कौशल रोजगार निगम की सीईओ बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रदेश सरकार ने किसे जिले में मारुति का दूसरा प्लांट लगाने की मंजूरी दी है?
तो दोस्तों, यह मंजूरी दी गई है सोनीपत जिले में, जो कि मारुति का दूसरा प्लांट लगाने की मंजूरी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम कुसुम के तहत सोलर पंप लगाने में कौन सा राज्य अव्वल रहा है? तो दोस्तों, यह रहा है आपका हरियाणा राज्य, जो कि आपकी पीएम कुसुम योजना के तहत सोलर पंप लगाने में पहले नंबर पर रहा है। और हरियाणा की स्थापना आपकी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को की गई थी, जो कि आपका सत्रहवां राज्य बना था। और हरियाणा गठन के समय हरियाणा में सात जिले थे और हरियाणा के दो वर्तमान में ऐसे जिले हैं जिसकी सीमा अन्य दूसरे राज्यों के साथ नहीं लगती है, जिसमें आपका चरखी दादरी और आपका रोहतक जिला शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही की रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा में crime and criminal tracking network and system में देश भर में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो दोस्तों, यह स्थान प्राप्त किया गया है पहला स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा सरकार ने जल संरक्षण अभियान के लिए किसे गुडविल एम्बेसडर बनाया है? तो दोस्तों, यह बनाया गया है किसको? मनिका श्योकंद को, जो कि जल संरक्षण अभियान के लिए गुडविल एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा के नए लोकायुक्त न्यायमूर्ति कौन बने हैं? तो दोस्तों, यह बने हैं हरिपाल वर्मा, जो कि हरियाणा के नए लोकायुक्त न्यायमूर्ति बने हैं। और आज का इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए, हरियाणा सरकार बेलर से पराली की गांठ बनाने वाले किसानों को कितने रुपए प्रति एकड़ प्रोत्साहन राशि प्रदान करेगी? हमारे पास फोर ऑप्शन है, पंद्रह सौ रुपये, एक हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये या चार हज़ार रुपये। तो फिलहाल के लिए दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।